राधे राधे दोस्तों, आज हम आपको सुनाएंगे एक तोता की बहुत ही दुख भरी कथा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल Apni Sanskriti को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। बहुत समय पहले की बात है, एक राजा था, एक रानी थी। राजा का राज्य बहुत दूर दूर तक फैला हुआ था। रानी भी बहुत धार्मिक प्रवृत्ति की थी, पूजा पाठ करती और राजा रानी के तीन राजकुमार थे। तीनों राजकुमारों को राजा रानी ने बहुत पाल प्यार से पाला पनोसा था। वे अपने राजकुमारों को बहुत प्यार करते थे। अब राजकुमार बड़े हो रहे थे और उधर राजा की उम्र बढ़ रही थी। एक दिन राजा अब सोचने लगा कि मेरे बाद मेरे राज्य का उत्तराधिकारी कौन होगा, यानी मेरे बाद राजा कौन बनेगा। मैं उसी राजकुमार को राजा बनाऊंगा जो इसके काबिल होगा। अब राजा ने एक योजना बनाई। उसने अपने राजकुमारों को बुलाया और कहा कि बेटे, आज से आज मैं तुमसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ। अगर तुम लोगों के सामने एक गुनहगार अपराधी खड़ा हो तो तुम उसका मतलब उसके साथ क्या करोगे, उसका कैसे फैसला करोगे? इस पर राजा के बड़े बेटे ने कहा, पिताजी, मैं उस अपराधी को सजाए मौत दे दूंगा, क्योंकि उसने अपराध किया है, इसलिए उसे मौत की सज़ा दी जानी चाहिए। अब जो राजा का दूसरा राजकुमार था उसने कहा, पिताजी, मैं तो उस अपराधी को काल कोठरी में बंद कर दूंगा, क्योंकि मौत की सज़ा उसके लिए काफ़ी नहीं है। मौत आने से तो वह जो छुटकारा मिल जाएगा, उसे काल कोठरी में बंद करूंगा ताकि वह जीते जी सजा काट सके, तभी उसे अपनी गलतियों का एहसास होगा। जब सबसे छोटे राजकुमार की बारी आई तो उसने कहा, राजा से कहा, पिताजी, हम उसे सजा देने से पहले इस बात की जांच करेंगे कि उसने सही में अपराध किया है या नहीं। इस पर राजा के तीसरे बेटे ने सभी को एक कहानी सुनाई। एक राजा था, उसके पास एक बुद्धिमान तोता था। एक बार उस तोता ने महाराज से कहा कि महाराज, मुझे अपने माता पिताजी से मिलने जाना है। राजा ने उसकी बात नहीं मानी, लेकिन तोता ने हार नहीं मानी। वह लगातार महाराज से जिद करने लगा कि महाराज, मुझे मेरे माता पिता से मिलाने दो। एक दिन राजा ने तोते की बात मान ली और कहा कि ठीक है, तुम अपने माता पिता से मिलाओ, लेकिन वहाँ ज़्यादा दिन नहीं रुकना, तुरंत आ जाना, क्योंकि राजा का भी तोते के साथ गहरा लगाव था। राजा ने तोता को केवल पाँच दिन की अनुमति दी और कहा कि तुम पाँच दिन में अपने परिवार वालों से मिलकर लौट आना।
इसके बाद तोता पांच दिन के लिए अपने माता पिता के पास चला गया। छठे दिन जब राजा के पास लौट रहा था तो उसने सोचा कि क्यों न मैं महाराज के लिए उपहार में कुछ लेकर जाऊं, क्योंकि वे मेरे राजा हैं और वे मुझे पालते हैं, मेरी हर सुख दुख का ख्याल रखते हैं। इतना सोचकर वह एक पर्वत की ओर निकल पड़ा। दरअसल वह महाराज के लिए अमृत फल लेना चाहता था। वहां पहुंचते पहुंचते रात हो गई। तोता ने पर्वत पर पहुंचकर फल तो ले लिया, लेकिन रात हो जाने के कारण वह आगे नहीं बढ़ा और वहीं पर रुक गया। उस रात को जब तोता सो रहा था, तभी वहां पर एक सांप आया और उसने राजा के लिए अमृत फल को जो देख लिया। अब सांप ने जब अमृत फल को देखा तो वह अमृत फल को खाने लगा। सांप ने फल को खाया, इस कारण उस फल में जहर फैल गया। हालांकि तोते को इस बात की भनक तक नहीं लगी। अगली सुबह जब वह जगा तो फल लेकर महल की तरफ उड़ चला। जब वह महल में पहुंचा तो सीधा राजा के पास गया। तोते को देखकर राजा बहुत खुश हुआ। तोता भी खुशी खुशी राजा से बोला, महाराज, मैं आपके लिए एक अमृत फल लेकर आया हूँ। आप उसे खाएंगे तो सदा के लिए अमर हो जाएंगे। यह बात तोते की सुनकर राजा काफी खुश हुआ। उन्होंने तुरंत उस अमृत फल को खाने के लिए मांगा। इस पर उनकी सभा में बैठा हुआ उनका जो महामंत्री था उसने कहा, महाराज जरा रुकिए, आप इस फल को बिना जांच किए कैसे खा सकते हैं? एक बार यह देख लीजिए कि तोता जिस फल को लाया है वह अमृत फल है भी या नहीं। राजा उस मंत्री की बात आया और उसने कहा कि तुरंत इस फल को एक कुत्ते को खिलाया जाए। राजा का आदेश पाकर सैनिक ने फल का एक टुकड़ा कुत्ते को खिलाया। फल खाते ही कुत्ते की मौत हो गई। यह देखकर राजा गुस्से से आग बबूला हो गया। उसने सोचा कि मैंने तोते को कैद कर कर रखा था, इसलिए तोता मुझसे बदला लेना चाहता है, क्योंकि मैं उसे उसके माता-पिता से मिलने नहीं जाने दे रहा था। लेकिन तोता तो अपने मालिक के प्रति पूरा वफादार था। उसे तो सांप ने फल झूठा किया इस चीज का बिल्कुल भी पता नहीं था। अब राजा ने सोचा कि यह तोता मुझे मारकर बदला लेना चाहता है। अब राजा को इतना गुस्सा आया कि उसने तलवार से तोता के सिर को काट दिया और साथ ही उस फल को फेंक दिया।
कुछ साल बाद ठीक उसी स्थान पर एक पौधा निकल आया जहां पर वह फल गिरा था। राजा को लगा कि यह उसी जहरीले फल का पौधा है। उसने सभी को आदेश दे दिया कि उस पेड़ का फल कोई नहीं खाएगा। कुछ दिन बाद एक बूढ़ा व्यक्ति कहीं से चलकर आ रहा था और बहुत तेज गर्मी पड़ रही थी। गर्मी के थपेड़ों से धूप इतनी तेज थी कि उसका सांस चल रहा था। जब उसने उस छायादार पेड़ को देखा तो उसके नीचे आराम करने के लिए रुक गया, क्योंकि वह गर्मी के थपेड़ों से बचना चाह रहा था। जब वह उस पेड़ के नीचे आकर रुका तो उसकी शीतल छाया में लौट गया। कुछ देर बाद उसे भूख भी जोर से लगने लगी। अब उसने उसी पेड़ से उस पेड़ का फल तोड़ा और खाने लगा। परंतु यह किया, फल खाने के बाद ही वह बूढ़ा व्यक्ति एकदम से जवान हो गया। राजा ने जब यह देखा तो वह आश्चर्यचकित रह गया। उसे समझ में आ गया कि वह फल जहरीला नहीं था। उसे अब बहुत बड़ी, बहुत पछतावा हो रहा था क्योंकि उससे बहुत बड़ी गलती हो गई थी। उसने बिना सोचे समझे तोता को मार दिया। इसे लेकर उसे काफी पछतावा हुआ। इसके लिए मन ही मन खुद को कोसने लगा, रोने लगा कि उसने अपने इतने वफादार तोते को मार दिया, उसे एक बार अपनी सफाई देने का भी मौका नहीं दिया, क्योंकि तोता तो मेरे लिए अमर फल लेकर आया था, जो कि मुझे हमेशा खुश देखना चाहता था ताकि मैं उसका राजा अमर हो जाए। लेकिन मैंने उसके साथ क्या किया, मैंने तो तोते को जान से ही खत्म कर दिया। अब राजा बहुत विलाप करने लगा। रानी ने राजा को बहुत समझाया। जो उसके दरबारी थे वे भी राजा को समझाने लगे कि महाराज जो हो गया उसे भूल जाइए, यह तो नियति है। उधर तीसरे राजकुमार की कहानी खत्म होने के बाद राजा ने उसे ही अपना उत्तराधिकारी बनाने का मन बना लिया, क्योंकि जो कहानी उसने सुनाई थी उस पे वह बिल्कुल फिट बैठता था। अब राजा ने अपने तीनों राजकुमारों में से छोटे राजकुमार को राज्य गद्दी संभालने का लिए उसे उत्तराधिकारी बना दिया। कुछ दिन बाद राजा ने जो है छोटे राजकुमार को राजा बना दिया। प्रजा में जश्न का माहौल बन गया, क्योंकि प्रजा भी छोटे राजकुमार को बहुत पसंद करती थी। छोटे राजकुमार के राजा बनते ही उस राज्य में और ज़्यादा खुशहाली आ गई।
ऊंच नीच का भेदभाव मिटा दिया गया। सब लोगों को सम्मान और इज्जत दी जाने लगी। हर दुख सुख में प्रजा एक साथ खड़ी होने लगी। इस तरीके से राजा का राज्य बहुत मजबूत बन गया और राजा के चारों तरफ प्रशंसा फैल गई। हे माता रानी, जैसे उस राजा की समृद्धि फैली, उसकी उसको आपने दिया, जैसी बुद्धि उसको दी, ऐसी ही इस कहानी कहने वाले और सुनने वाले को देना। बोलो अवसान माता की जय।